हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Jayashree, आपको स्वागत है मेरी चैनल में। आज मैं bhindi do pyaza recipe लेके आई हूँ। ये भी खाने में जितना स्वादिष्ट है और ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। भिंडी की सब्ज़ी हमने अक्सर घर में हम लोग बनाते हैं। आप अगर इस तरीके से भिंडी को बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी और सभी को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये लगभग हमने 300 ग्राम भिंडी लिया है। इसको हमने धो के अच्छे से पोंछ के ऐसी साइज़ में काट के लिया है। अभी ये हमने पैन को गरम किया है। अभी दो टेबलस्पून सरसों का तेल हम इसमें डाल देंगे और तेल को हम अच्छे से गरम कर लेंगे। फिर ये जो हमने भिंडी काट के रखा था उसको डाल देंगे। अभी इसमें हम आधा टेबलस्पून नमक ऐड कर देंगे। और भिंडी को अभी हम हल्का गोल्डन होने तक भून लेंगे ताकि भिंडी का जो चिपचिपापन वो चला जाए। देखिए ये भिंडी अच्छे से भून गई है, हल्का ब्राउन हो गया है। अब इसको हम निकाल देते हैं। इसी कढ़ाई में हम प्याज भी भून लेंगे। एक प्याज को हमने चार पीस में काट के इससे सारे लेयर को हमने अलग-अलग कर दिया है। इसे हम एक से दो मिनट तक भून लेंगे। देखिए ये प्याज भुन गया है। अब इसमें एक टमाटर को भी हल्का सा भून लेंगे, एक मिनट जैसा हम इसको भून लेंगे। ये भून गया है, अभी इसको भी निकाल देते हैं प्लेट में। दोबारा हमने कढ़ाई रखा है। अभी इसमें दो टेबलस्पून ऑयल हमने सरसों का ऑयल डाल दिया है। आधा टेबलस्पून हमने जीरा डाला। जीरा थोड़ा चड़कने के बाद हम इसमें प्याज, बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। हमने दो प्याज को बारीक काट के रखा है, उसको डाल देंगे। प्याज को हम ब्राउन, हल्का ब्राउन होने तक हम भून लेंगे। अभी भूनने के बाद अब इसमें हम चार से पाँच कला लहसुन और आधा इंच अदरक को इसे छोटे-छोटे काट के इसमें हम डाल देंगे। अभी अदरक डाल देंगे। इसे भी हम एक मिनट तक भूनेंगे। देखिए ये भी अच्छे से भुन गया है। अब इसमें एक टमाटर को बारीक काट के इसमें डाल देंगे और इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। पहले से भी हमने नमक डाला था भिंडी में थोड़ा सा, इसीलिए हम ध्यान से नमक डालेंगे। अभी ये टमाटर को थोड़ा सॉफ्ट होने तक हम इसको भुनेंगे। अभी ढक के इसको हम भुनेंगे और बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे।
टमाटर भी सॉफ्ट होने लगी है। इसमें अभी हम सब पाउडर मसाला ऐड करेंगे। आधा टेबलस्पून हमने धनिया पाउडर डाल दिया और आधा टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया। आधा टेबलस्पून हम हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा टेबलस्पून गरम मसाला डाल देंगे और इसको, ये मसाला को सब मिक्स कर देंगे। और थोड़ा सा हम पानी इसमें देंगे ताकि मसाला जल ना जाए। अभी हम धीमी आंच में इसको ढक के पकाएंगे। ढक के हम इसको भुनेंगे ताकि इसके तेल ऊपर आ जाए और फिर चेक करेंगे। देखिए मसाला भी अच्छे से भुनने लगी है। अभी जो हमने भिंडी को फ्राई करके रखे थे वो भी डाल देंगे अभी। और भिंडी को ये मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ढक के हम दो से तीन मिनट फिर से इसको पकाएंगे। और इसको बीच-बीच में हम चलाते जाएंगे मसाला को, भिंडी को। अभी ये लगभग हो गया है। अभी हम जो प्याज और टमाटर को भून के रखा था वो डाल देंगे। अभी हम ढक्कन नहीं डालेंगे, ऐसे खुले में हम इसको भूनते रहेंगे। कम से कम तीन से चार मिनट इसको ऐसे ही खुले में पकाएंगे। देखिए हमारी भिंडी की सब्जी, भिंडी दो प्याजा बिल्कुल रेडी हो गया है। हमारी भिंडी दो प्याजा एकदम रेडी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर करें और अपने कमेंट में हमें ज़रूर बताएं और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.